प्रेट्ट्स हमारी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम एक नया चैप्टर लेकर के आए हैं जिसका नाम है विद्यूद धारा है विद्यूद सामर्थ हैं तो इस चैप्टर में पहले हम देखेंगे विद्यूद धारा क्या होता है इलेक्ट्रिक करेंट क्या होता है तो इलेक्ट्रिक करेंट विद्यूद धारा का मतलब होता है कि अगर कोई ऐसा राष्टा हो जिस राष्टे पर विद्यूद आवेश इलेक्ट्रिक चार्ज चल र आवेश की चलने को हम क्या करते हैं विद्धरा करते हैं जैसे परिपत का मतलब होता है कि जिस राष्टे पर आवेश लगातार चल ला होता है या कह सकते हैं कि परिपत का मतलब होता आवेश के चलने का राष्टा तो यह हमारा एक परिपत है और इसके पहले हम बता चुके है कि किसी भी आवेश को चलने के लिए हमको एक फोर्स लगाना पड़ता है जिसको इलेक्ट्रो मोटिफ फोर्स कहते हैं बिद्युत वाहक बल कहते हैं और इलेक्ट्रो मोटिफ फोर्स लगाने के लिए हमको बिद्युस्यर लगाना पड़ता है या इसको दूसरी रूप में कह कि किसी आवेश के प्रवाह के लिए किसी आवेश को चलाने के लिए हमको उस पर कारे करना पड़ता है या उस आवेश को उर्जा देना पड़ता है और उर्जा हम किस से देते हैं बिद्यूत से देते हैं तो बिद्यूत सेल का दो काम होता है क्या आवेश को चलाने के लिए औरोपित करना या फिर एक काम और शेल का कहा सकते हैं कि शेल परिपत में दो बिंदू उपर अलग अलग विभा उथपन कर देता है कि यानि दो बिंदू के बीच विभवांतर उथपन कर दिता है तो जब विभवांतर हो जाता है तोřili अवे शाव iba प्रवाह एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक होने लगता है इसके पहले भी हम बता चुके हैं कि आवेश के प्रवाह के लिए क्या होना चाहिए दो बिंदू के बीच आवेश में अंतर होना चाहिए या फिर कहले बीभाव में अंतर होना चाहिए तो ये जो बिद्दू सेल होता है इस परिपत के दो बिद्दों के बीच आवेस में अंतरा स्थापित कर देता है या भीभाव में अंतरा स्थापित कर देता है तो ये जो बिद्दू सेल है इसमें दो प्लेट होता है एक प्लेट ये है और दूसरा प्लेट ये है तो इन दोनों प्लेटों को एक परिपत से जोड़ दिया जाता है ये क्या आवेस के चलने का रास्ता है तो आवेस के चलने के रास्ते में एक सेल का ये प्लेट है जिसको पॉजिटिव इलेक्टोड कहते हैं या कहलें जिसको हम एनोड कहते हैं तो एनोड को इस परिपत के एक पॉइंट से जोड़ दिये और कैथोड जिसको हम रिडोड कहते हैं या निगेटिव इलेक्टोड कहते हैं इसके परिपत के दूसरी पॉइंट से जोड़ दिये तो से यह कि एनोड पर जीतना पाजिटिव था वो पाजिटिव इस बिंदू पर चलाया और कैथोड को अगर परिपत के इस बिंदू पर जोड़ दिया है तो कैथोड पर जीतना रिड़ आवेस था वो रिड़ आवेस इस बिंदू पर आ गया तो इस परिपत के दो बिंदों के यह परिपत में एक बिंदु यह है और दूसरा बिंदु यह है दोनों बिंदुओं के बीच आवेस का अंतर हो गया यहाँ पर धन आवेस है यहाँ पर रिड़ आवेस है यहाँ पर धन आवेस होता है वह ज्यादा आवेस माना जाता है जीरो आवेस को आप जानते हैं कि जीर पिंदु पर धन आवेस यानि ज्यादा आवेस है और दुसरे पिंदु पर एक मालेश है तो आवेस का अस्ठानत्र ज्यादा अवेससे कम आवेस की और होने लगता है तो अम कहते हैं कि विद्युद धारा का प्रवा होने लगा गरज फूंकि इसके पहले यह भी मं बता चुक्ए है कि आवेश खाले वाला जो आवेश वहाग होता है तो अगर यहाँ पर रिड़ आवेश ज्यादा आवेस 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 तो यहाँ पर आष घंड़य में तो यहां पर इलेक्ट्रान ज्यादा है और इलेक्ट्रान जब ज्यादा होता है तो जहां इलेक्ट्रान कम होता है उधर की और चलना सुरू कर देता है तो यहां ज्यादा इलेक्ट्रान है और यह ज्यादा इलेक्ट्रान तेजी से इधर की और चलना सुरू कर देता है तो ज हों क्योंकि इलेक्टान पर रि मर्त होता है जब इलेक्टान यहां से ऐसे करके यहां आयगा तो साथ साथ रि मर्त आवेश लेक्टान होता है वह व विद शियर के नगेटिव टर्मिनल य। कहले कि कैथोर से चल करके एनोड पर पहुंचता है कैथोर से चल करके एनोड पर पहुंचता है इलेक्ट्राण तो इसी तरह से हम कह सकते हैं कि को कैथोर से कहां चोड़ दिता है podemos छोड़ता है तो यह किtorव चलता है या जितर कि diff तरफ इलेक्टर चलता है उसके विपरीट बिद्युधारा के प्रवाह मांते हैं तो यह प्रवाज यह होता है marriage जब इलेक्टान कैथोर्ट से एनोड की और चलने रगता है यह हमारा इलेक्टान के चलने का डारेक्शन है इस तरह से यह इलेक्टान के चलने का डारेक्शन है और अपने साथ और यह चला हैो तो जब जैने का वारे के चलाइज है कि अंटी-क्लॉकवाइज तो यह दारा हमारी पन्य ही इस तरह से चल लए है और इलेक्टाaches इस तरह से आप परिपत में एकदम मान करके चलें कि जिस दिर्शा में इलेक्टरान का परवा होता है उसके विपरीद दिर्शा में धारा का परवा होता है। इस परिपत में आप देख रहे हैं कि इलेक्टान एंटी क्लाकवाई चल ला है घड़ी के विपरिज दिशा में चल ला है तो धारा घड़ी की दिशा में चल ला है एक चीज तो यह हो गया दूसरा हम कह सकते हैं कि रिड़ आवे जिस दिशा में चलता है उसके विपरिज दि है तो गेहां कि द्धारा की जो दिशा होगी वह है अनौट से कैइथोर की ओर होगी यह तो गया विद्धुत्धध्रा होता है और अवेश के प्रवाह की कि दिशा परिपत में बिद्धुत से एनोड से कैथोड क्यों होती है और क्या कह सकते हैं कि आवेश का प्रवाह या बिद्धुत धारा का प्रवाह एक तरह से कहा जाता है कि इलेक्ट्रान के गतिक दिशा के भी परीध होती है तो कुछ हम लिखते हैं इसमें पहला तो यह लिखेंगे कि किसी परिपत में आवेश के प्रवाह को धारा कहते हैं दूसरा क्या प्रारंभिक मानत्या के अनुसर बिद्धुत धारा के प्रवाह की दिशा इलेक्ट्रान की गतिक के भीपरीध दिशान होती है और इसी से तीसरा तथ निकल के आता है कि बिद्धुत धारा के प्रवाह की दिशा रिड़ आवेश के प्रवाह की दिशा के भीपरीध होती है और क्या चौथा परिपत में धारा बिद्धुत सेल के एनोड से कैथोड की ओर चलती है और एक चीज़ और ध्यान देजेगा आप यहीं पर पाँचमा परंतु सेल के अंदर बिद्धुत धारा कैथोड से एनोड की ओर होती है इसको आप ध्यान देजेगा यह लगा हुआ है और सेल जुड़ा हुआ यह परिपत है जिसमें आवेश का प्रवा होता है तो सेल के अंदर का portion यह माना देता इस तरह से यह अंदर का portion यह धनात्म टर्मिनल है यह आले यह यह कैथोड है तो इसके अंदर यह वाला पूर्सन है और बाहर यह पूरा पूर्सन है तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा क्योंकि परिछाओं में इसको अक्सर करके पूई देते हैं तो आप कनफ्यूज होते हैं कि धारा की जिसा तो हमेशा धन है इलेक्टोड से रिड़ इलेक्टोड की उरती है लेकिन सेल के बाहर जो परिपत में धारा का प्रवा होता है वो एनोड से कैथोड की उरता है लेकिन सेल के अंदर इतना दूर जो धारा का प्रवा होता है वो कैथोड से अब आगे यह तो बिद्धुद्धारा की बात हो गई कि किसी परिपत में आवेश के प्रवा को धारा कहते हैं या बिद्धुद्धारा कहते हैं आवेश के प्रवा को बिद्युध्धारा कहते हैं किसी परिपत में आवेश के प्रवा को बिद्युध्धारा कहते हैं पहले सही यह मानता बने हुई है कि बिद्युध्धारा के प्रवा की जिसा इलेक्टान की गतिक की जिसा के परित जैसे इलेक्टान इसमें एंटी क्लाक परिपत में दहरा भिद्डू सेैल की परिपत हैं यहां तक यह परिपत है तो परिपत में जो धारा होती है वो एनोड से चल करके कैथोड पर जाकर रुखती है एनोड से चल करके कैथोड पर जाकर रुखती है एनोड से चल करके कैथोड पर जाकर रुखती है लेकिन शेल के अंदर विद्धुत धारा का प्रवार कैथोड से एनोड के रुखती है यह विद्धुत उपकरण में अगर हम विद्युध्धारा का प्रवाह करते हैं जैसे यहां पर अगर हम एक बल्व लगा दें तो बल्व में क्या होता है विद्युध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् कि किसी भी परिपत में बिद्युत आवेस के प्रभा को बिद्युत धारा की दिशा क्या होती है सेल के एनोड से कैथोड की और, सेल के अंदर कैथोड से एनोड की और, तो dal के प्रवा की परनिद्रब्सा में तो ये महीं हमारी बिद्धरा के भिशुआ की तिब्रता की तिब्रता दीखेंगे इंटेंस्टी आफ इलेक्टिक कर्णेंट तो परिपत क्यों हो अगर उसमें आवेस एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाता है तो हम कहते हैं कि उसमें विद्युधारा का प्रवा हो रहा है लेकिन कितना विद्युधारा का प्रवा हो रहा है जैसे अगर कहीं से जल प्रवाहित हो रहा हो तो कोई भी देखेगा तो कहेगा कि देखिये जल धारा चल लए लेकिन अगर उसकी तिवर्ता की बात हो कि कितनी तिये जलधारा चल लही है तो उसके विश्य में उसका एक माप होगा इतने लीटर प्रति सेकेंड इस तरह से बताएंगे अब तो बिल्कुल वहीं विद्युद्धारा की तिवर्ता भी वहीं तत है कि किसी परिपत में आवे आवेश का प्रवाह किस रेट से हो रहा है उसी रेट को हम क्या कते है विद्युद्धारा की तिवर्ता कते है और रेट विद्युद्धावेश के प्रवाह का रेट दर जो होता है हो हम समय के सापेक्षमापते हैं तो जैसे यह हमारा ये सेल लगा हुआ है ये परिपत है इसमें ये धन टर्मिनल है, यहाँ पर इलेक्ट्रान ज़्यादा है, और इलेक्ट्रान जब ज़्यादा है, तो वो कम इलेक्ट्रान की तरफ जाएगा, यहाँ पर कम इलेक्ट्रान है, तो इस तरह से इधर की तरफ चलेगा, और धारा हमारा हम बता चुकिए, कि इलेक्ट्र से चला तेजी से यहां से गुज़ा तो एक सेकेंड में एक सेकेंड में इल्रक्टान जितना कुलाम आवेस इस बिंदू से ले करके जाता है जैसे आप एक कंस्ट्रक्स्टन में किसी लेवर को लगा दिये वह लेवर बार-बार एक हई रास्ते से इट को ले करके जा रहा तो आप वहीं पर बैठ करके काउंट कर रहा है कि एक घंटे में कितना इट लेकर गया एक मिनट में पांच इट दूसरे मिनट में 10 इट तिसरे मिनट में 15 इट तो क्या हो गया आप एक घंटे में काउंट कर सकते हैं कितनी इट लेकर गया तो यहां पर अगर कुछ भी की देखने की विवस्ता वती है। और एलेक्टान बार बार यहां से आवेस लेकर क्या रहा है। जो जितना आवेस गजर जाता है उसी आवेस की मात्रा को हम क्या कहते हैं। इंटेस्टी आप इलेक्टिक करेंड कहते हैं तो परिपत के किसी बिंदु पर एक सेकेंड में जितना आवेस प्रवाहित हो जाता है उसी आवेस की मात्रा को हम क्या कहते हैं तो क्या लिखेंगे कि किसी परिपत में किसी बिंदु पर एक सेकेंड में इसी को आप ब्रैकेट म किसी परिपत में किसी बिंदु से एक सेकेंड में जीतना आवेश गुजर जाता है कि जीतना आवेश प्रवाहित हो जाता है गुजर जाता है कि मतलब प्रवाहित हो जाता है आवेस की उस मात्रा को उस बिंदु पर बिद्दु धारा किती बता करते हैं इसे आई से प्रदर्शित करते हैं तो क्या हुआ यदि टी सेकेंड में इस बिंदु से क्यू कुलाम आवेस प्रवाइट हो जाए तो एक सेकेंड में कितना आवेस प्रवाइट होगा उसी मात्रा को हम क्या कहेंगे इस बिंदु पर बिद्दु धारा किती बता कहेंगे जैसे अगर दस सेकेंड में सव कुलाम आवेस प्रवाइट हो जाता है तो एक सेकेंड में कितना होगा सव पटे दस कर लेंगे कितना आजाएगा तो दस क्या हो गया इस बिंदु पर बिद्दु धरा के ती व्रता हो गए यदि किसी बिंदु पर ती सेकेन्ड में Q कुलांग आवेश गुजर जाता है तो बिद्दु धरा के ती व्रता ती व्रता I is equal to विद्युधरा के तिमता को i से लिखते हैं तो i is equal to प्रवाहित आवेश प्रवाहित आवेश या गुजरा हुआ आवेश बटा समय क्यों कि एक सेकेंड में हमको कितना आवेश प्रवाहिश हुआ उसको निकलना है तो हम समय से भाग देंगे तो एक सेकेंड कर निकल जाएगा तो क्या हो गया है से i is equal to q upon t ये एक फ्रमला बनके आया विद्युधरा की तिमता का i is equal to q upon t अब यहीं i क्या होती है विद्युधरा की तिमता होती है लेकिन समान ने बोल चाल की वासा में इस i को केवल विद्युधरा कहते है actually यह i क्या होता है विद्युधरा की तिमता होती है तो विद्युधरा की परिवासा पूछें तो केवल आपको यहीं बताना है कि परिपत में आवेस के प्रवाह को विद्युधरा कहते है जब बिद्युद्धारा की तीवर्ता पुछा जाता है, तो आप बताएंगे कि परिपत के किसी बिनदु से एक सेकेंड में जितना आवेस गुजर जाता है, उसी आवेस की मात्रा को बिद्युद्धारा की तीवर्ता कहते हैं. सामानता आप confused रहते हैं जब आपसे विद्युद्धारा पूछा जाता है तो आप कहते हैं विद्युद्धारा i is equal to q by t या किसी बिंदू से एक सेकेंड में प्रवाइट आवेश की मात्रा को विद्युद्धारा कहते हैं तो यह गलत है विद्युद्धारा की तिवर्ता यह होती है कि परिपत के किसी बिंदू से एक सेकेंड में जितना आवेश प्रवाइट हो जाता है उस आवेश की मात्रा को विद्युद्धारा की तिवर्ता कहते हैं मात्रक Q का मात्रक कुलाम T का मात्रक सेकंड तो कुलाम प्रतिसेकंड एक तो ये मात्रक हो गया और दूसरा मात्रक है कुलाम प्रतिसेकंड को एमपियर भी कहते हैं तो क्या लिखेंगे बिद्धुधारा की तीवर्था का मात्रक क्या होगा कुलाम प्रतिसेकिंड होता है जीसे होता है जिसे एंपियर कहते हैं इंपियर कहते हैं बहुतिक बैज्जानिक का नाम है एंपियर उनिके नाम पर बिद्धुधारा की तीवर्था का इम्पीयर हो गया है अब एक एम्पीयर किसे कहेंगे उसको आप जान लीजे जैसे कोई कहा देता है कि इस परिपत में एक एंपीयर की धारा बै रहे हैं तो आप उसका मतलब क्या लगाएंगे कि एक चेकेंड में इसमें एक खुलाम आवेश प्रभाइत हो रहा तो क्या लिखेंगे कि एक एंपियर की अगर आपसे परिवासा पुछी जाए तो आप बताएंगे कि परिपत के किसी बिंदु से एक सेकेंड में यदि एक कुलांग आवेश प्रवाइत हो तो परिपत के उस बिंदु पर बिद्यु धरा की तिवरता एक एंपियर होती है तो एक एंपियर की परिपत के किसी बिंदु पर एक सेकेंड में एक कुलांग आवेश प्रवाइत होता है तो परिपत के उस बिंदु पर बिद्यु धरा की तिवरता एक एंपियर होती है तो आज हमने देखा आप विद्धारा कहते कि इसको है, विद्धारा की दिशा कौन होती है, विद्धारा की तिवर्ता क्या होती है, विद्धारा की तिवर्ता का मात्रक क्या होता है, तो उमिद करते हैं कि टापिक समझ में आए होगा, अगर इसमें किसी प्रकार की समस्या ह तो आप हमारे YouTube चैनल के comment box में comment करके अपनी समस्या करेंगे और यदि वीडियो क्लीप पसंद आया तो फ्लीज लाइक करेंगे शेयर करेंगे शांत ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि इस तरह के वीडियो क्लीप का नोटिफिकस्ता आपको मिलता रहे और आपक अगले वीडियो क्लीप में एक बार फिर आपके भविस्य के लिए बेस्ट अभलक धन्यवाद